नमस्कार, ट्रेंडिंग स्टॉक्स में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ संदीप ग्रोवर। zomato का शेयर जबरदस्त एक्शन में है, क्यों ट्रेंड कर रहा है, क्या तेजी की वजह है, अब इस शेयर में क्या करना है, चलिए जल्दी से जानते हैं। zomato के शेयर में आज हमने देखा है उन्नीस परसेंट तक का जो उछाल है वो बनता हुआ दिखा है। इंटरडे में शेयर ऑलमोस्ट बीस परसेंट ऊपर हो गया था, दो सौ अठहत्तर रुपये पैंतालीस पैसे ये इसका इंटरडे हाई है और इनफैक्ट इसका बावन वीक हाई भी है और आप कह सकते हैं इसका रिकॉर्ड हाई लेवल भी है जो कि इसने पहली बार छुआ है आज के सेशन में। एक महीने में आप देखेंगे पच्चीस परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न ऑलरेडी ये शेयर डिलीवर कर चुका है। छः महीने में बयासी परसेंट और एक साल में ये शेयर दो सौ आठ परसेंट यानी कि तीन गुना से ज़्यादा के जो रिटर्न्स हैं वो डिलीवर कर चुका है। तो मल्टी बैगर स्टॉक है, लेकिन आज का जो एक्शन बना है उसके पीछे वजह है तिमाही नतीजे। तिमाही नतीजे बेहद शानदार है और खास तौर पे इनका जो मुनाफा आया है वो आप देखेंगे एक सौ छब्बीस गुना से ज़्यादा की बढ़ोतरी इनके मुनाफे में देखने को मिली है। दो सौ तिरपन करोड़ रुपए का मुनाफा इस कंपनी ने रिपोर्ट किया है। रेवेन्यू की जहां तक बात है तो वो भी चौहत्तर परसेंट बढ़कर चार हज़ार दो सौ छह करोड़ रुपए आते हुए देखे हैं। पिछले साल क्यू वन की अगर हम बात करें, जो लास्ट क्वार्टर था पिछले साल का, पहली बार ऐसा हुआ था जब ये कंपनी मुनाफे में आई थी और इस बार का जो नंबर आया है ताबड़तोड़ नंबर इसने पोस्ट किए हैं, जिस वजह से हम देख रहे हैं ऑलमोस्ट बीस परसेंट के आसपास की जो तेजी है वो इस स्टॉक में देखने को मिल रही है। फूड डिलीवरी के कारोबार में आप देखेंगे तो दस परसेंट की जो बढ़ोतरी है वो देखने को मिली है और फूड डिलीवरी की जो ग्रॉस ऑर्डर वैल्यू है उसमें सत्ताईस परसेंट की जो ग्रोथ है वो इस कंपनी ने इस तिमाही में पोस्ट करी है। हाइपर क्योर का जो रेवेन्यू है वो सत्ताईस परसेंट बढ़ता हुआ दिखा है और उसके साथ साथ कंपनी ने डिस्ट्रिक्ट नाम से एक नया ऐप भी खोला है। तो नए जो रेवेन्यू के स्रोत हैं या नए ग्रोथ प्रॉस्पेक्ट जो हैं उसके लिए भी कंपनी कामकाज करती हुई नजर आ रही है। तो ये तो होगी नतीजों की बात। ब्लिंकिट के कारोबार की अगर हम बात करें तो ब्लिंकिट इनके लिए एक बड़ा रेवेन्यू स्रोत है। पिछली तिमाही के मुकाबले देखें तो इनका जो रेवेन्यू है वो करीब सत्ताईस परसेंट के आसपास बढ़ता हुआ दिखा है। रेवेन्यू जो सात सौ उनहत्तर करोड़ रुपए था वो इस तिमाही में बढ़कर नौ सौ करोड़ रुपए के पार चला गया। नौ सौ बयालीस करोड़ रुपए का जो रेवेन्यू का नंबर है वो इन्होंने पोस्ट किया है और जीओवी यानी कि जो ग्रॉस ऑर्डर वैल्यू है उसमें भी आप देखेंगे प्रति स्टोर प्रतिदिन जो बढ़कर है वो दस लाख पर पहुंचती हुई नजर आ रही है। तो जबरदस्त नंबर्स ब्लिंकिट के भी आते हुए देखें और ओवरऑल जो zomato का नंबर आया है मुनाफे के फ्रंट पर वो इतना पॉजिटिव है कि अब ब्रोकर्स भी स्टॉक को लेकर काफी बुलिश होते हुए नजर आ रहे हैं। इनफैक्ट आप जितने भी विदेशी ब्रोकर्स हैं उन सब ने नतीजों के बाद अपना जो टारगेट प्राइस है उनको ऊपर की ओर रिवाइज किया है। जेफरीज ने दो सौ पचहत्तर रुपये का लक्ष्य दिया जो पहले दो सौ तीस था। सिटी ने और नमूरा ने दो सौ अस्सी रुपये के टारगेट दिए हैं। दोनों की बाय रेटिंग है स्टॉक के ऊपर, पहले दो सौ पच्चीस, दो सौ पैंतीस के टारगेट थे और मॉर्गन स्टैनली भी ओवरवेट रेटिंग अभी भी बरकरार है, दो सौ पैंतीस रुपये का पहले टारगेट था, अब उसे बढ़ाकर दो सौ अठहत्तर रुपये कर दिया गया है। तो कुल मिला के दो सौ पचहत्तर से लेकर दो सौ अस्सी रुपये की रेंज में जो नए टारगेट्स हैं वो zomato के शेयर में आते हुए देखे हैं। जबरदस्त एक्शन बना है, जिस तरह के नंबर्स आए हैं ताबड़तोड़, वैसा ही कुछ तोड़फोड़ रिएक्शन जो है वो इस स्टॉक में भी देखने को मिल रहा है। लेकिन करना क्या है इस शेयर में, अब इस शेयर में राय क्या आती हुई दिख रही है?
हमने एक्सपर्ट से बातचीत करी। मंत्री फिनमार्ट के फाउंडर अनु मंत्री जी मानते हैं कि जो फ्रेश खरीदारी करने चाहते हैं उनको तो रुकना चाहिए, क्योंकि इन लेवल्स पर इतनी तेजी होने के बाद फिलहाल फ्रेश खरीदारी नहीं करनी चाहिए। जिनके पास है वो जरूर इसको होल्ड कर सकते हैं। जो स्टॉप लॉस का लेवल बताया गया है वो है दो सौ चालीस रुपये का। दो सौ चालीस रुपये का स्टॉप लॉस लगा लीजिए, आप इस स्टॉक में बने रह सकते हैं। अगला लक्ष्य जो निकल के सामने आ रहा है वो है दो सौ पिचासी रुपये का, जिसके लिए आप इस शेयर को होल्ड कर सकते हैं। लेकिन फ्रेश खरीदारी से आपको बचना चाहिए क्योंकि शेयर में ऑलरेडी बहुत ज़्यादा रनअप देखने को मिल चुका है। ब्रोकर्स पॉजिटिव हैं, जिनके पास हैं उनकी चांदी है, वो होल्ड कर सकते हैं, आगे और भी तेज़ी बन सकती है। दो सौ पचासी रुपये तक के लक्ष्य के लिए दो सौ चालीस रुपये का आपको यहाँ पे स्टॉप लॉस रखना होगा। तो ये तो बात हुई zomato की, जिसके नंबर्स बेहद शानदार हैं, जिसके बाद आज हमने ऑलमोस्ट बीस परसेंट के आसपास की तेजी स्टॉक में बनती हुई देखी है। ऐसे कुछ और स्टॉक्स जहां पे जबरदस्त एक्शन बन रहा है, ट्रेंडिंग स्टॉक्स हैं, उन पर Money9 का फोकस लगातार बरकरार है। अगली वीडियो जल्द आपके लिए हाजिर करेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।